नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा बारहवीं के इतिहास में पाठ चार, विचारक, विश्वास और इमारतें को पढ़ेंगे और इसमें आपका जो टाइम पीरियड है वो 600 ईसा पूर्व से 600 ईस्वी का है और इस पाठ की हम दो वीडियोस बनाएँगे, शॉर्ट क्वेश्चंस को एक वीडियो में ले लेंगे, उसके बाद लंबे क्वेश्चंस को दीर्घ प्रश्नोत्तर को आगे लेंगे। तो हम स्मरणीय बिंदुओं को पढ़ते हैं। महान दार्शनिक विचारों के विचार भौतिक, तर और लिखित परंपराओं में संग्रहित हुए तथा स्थापत्य और मूर्तिकला के माध्यम से अभिव्यक्त हुए। बौद्ध धर्म के विश्वासों और विचारों को जानने का प्रमुख स्रोत है सांची का स्तूप। तो ये आप ध्यान कर लीजिए कि सांची का स्तूप वो है जिससे हम बौद्ध धर्म के विश्वास और विचारों को जान सकते हैं। ये प्रश्न आपका वन मार्कर क्वेश्चन में कई बार आता है। तीसरे पॉइंट को जब हम देखेंगे तो हमारा तीसरा पॉइंट है, उन्नीसवीं शताब्दी में अंग्रेज व फ्रांसीसियों ने सांची के स्तूप में विशेष दिलचस्पी दिखाई। चौथा पॉइंट, आरंभ में स्तूप वस्तुतः टीले होते थे। यह पवित्र बौद्ध स्थल है। यहाँ आँगन के बीच चबूतरों पर बुद्ध से जुड़े अवशेषों को गाड़ा जाता था। तो पूछा जाएगा स्तूप क्या होता है? स्तूप टीले के जैसे होते हैं, ये पवित्र बौद्ध स्थल होते हैं और यहाँ आँगन के बीच, आँगन के बीच चबूतरों पर बुद्ध से जुड़े अवशेषों को गाड़ा जाता था। ये स्तूप की डेफिनेशन है, कोई स्तूप आपसे पूछे तो। पांचवा, सांची के स्तूप समूह के संरक्षण में भोपाल की शासक शाहजहां बेगम और सुल्तान जहां बेगम का बहुत योगदान था। ये दोनों नाम आप याद कर लीजिए। इन दोनों ने, शाहजहां बेगम और सुल्तान जहां बेगम ने सांची के स्तूप को संभालने में, उसके संरक्षण में बहुत बड़ी मदद करी। और भोपाल की शासक शाहजहां बेगम थी। शाहजहां बेगम ने यूरोपियनों को केवल स्तूप के तोरण द्वार की प्लास्टर प्रतिकृति ही ले जानी थी। अब पूछेंगे किस प्रकार शाहजहां बेगम ने मदद करी, तो उन्होंने यूरोपियनों को सिर्फ स्तूप का जो तोरण द्वार था उसकी प्लास्टिक प्रतिकृति, यानी कि उसका सिर्फ एक एक वो रेप्लिका बना के दे दिया, प्लास्टिक की प्रतिकृति ले जानी थी। सुल्तान जहां ने, और सुल्तान जहां ने क्या काम किया, रख रखाव के लिए धन दिया, संग्रहालय व अतिशाला अतिथिशाला बनाई। इसके अलावा उन्होंने एक पुस्तक भी छपवाने में मदद की थी। सातवां पॉइंट है आपका, ईसवी पूर्व प्रथम शताब्दी में, सहस्त्राब्दी में जीवन के रहस्यों को समझाने के लिए जरथुस्त्र, खुंगसी, सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, महावीर, बुद्ध आदि चिंतकों का उदय हुआ। तो ये जो 600 ईसा पूर्व का जो समय है हमारा, इसमें ये सारे जो है ये सब चिंतक हैं, जरथुस्त्र, खुंगसी, सुकरात, प्लेटो अलग अलग हिस्सों में, और हमारे देश में महावीर और बुद्ध थे, इन चिंतकों का उदय। तो यानी कि पूरे संसार में अलग अलग तरह के चिंतक थे जो सारे समाज में सब तरफ काम कर रहे थे। पूर्व वैदिक परंपरा के ऋग्वेद में इंद्र, अग्नि और सोम आदि देवताओं की स्तुति की जाती थी। ये प्रश्न भी आता है कि ऋग्वेद में किन देवताओं की स्तुति की जाती थी, तो इंद्र, अग्नि और सोम आदि देवताओं की स्तुति की जाती थी।
और यहाँ पर यज्ञों का विशेष महत्व दर्शाया गया। कहाँ पर? ये ऋग्वेद में। तीन देवताओं की स्तुति बताई है और यज्ञों का विशेष महत्व है। नौवा बिंदु पढ़ेंगे, बुद्ध और महावीर जैसे चिंतकों ने वेदों पर प्रश्न उठाया और जीवन का अर्थ तथा पुनर्जन्म आदि के बारे में जानने का प्रयास किया। इन्होंने क्वेश्चन उठाए वेदों पर। प्रश्न किसने उठाया? बुद्ध और महावीर ने। ये भारत देश में थे और जीवन के अर्थ को समझने के लिए, पुनर्जन्म को जानने के लिए इन्होंने प्रयास किए। दसवां है कि बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन त्रिपिटक में। ये भी कई बार प्रश्न आता है कि बुद्ध की शिक्षाएँ कहाँ मिलती हैं। जानने का स्रोत हुआ सांची और उसकी शिक्षाओं का संकलन है त्रिपिटक। त्रिपिटक का मतलब होता है तीन टोकरी, और ये त्रिपिटक में तीन टोकरी है, इनका तीनों का नाम क्या है? सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। ये तीनों नाम आपको पता हो और ये भी त्रिपिटक नाम भी आपको याद होना चाहिए। जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर ने अवधारणा प्रस्तुत की कि संपूर्ण विश्व प्राणवान है। इन्होंने बोला पूरे विश्व में प्राण है, तो इसी तरह से आपको लाइन लिखनी होगी, संपूर्ण विश्व प्राणवान है। जैन धर्म ने, महावीर ने अवधारणा प्रस्तुत करी। जैन धर्म के पांच मुख्य व्रत कौन से हैं? ये व्रत आपको पता होना चाहिए। पहला है सत्य, सच बोलना, अहिंसा, हिंसा न करना, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। अपरिग्रह मतलब किसी चीज़ को इकट्ठा न करना, अस्तेय मतलब चोरी न करना और ब्रह्मचर्य का पालन करना। पांच व्रत प्रमुख व्रत हैं, हत्या न करना, चोरी न करना, झूठ न बोलना, ब्रह्मचर्य, अमृषा और धन संग्रह न करना। तेरह, जैन विद्वानों ने प्राकृत, संस्कृत, तमिल भाषाओं में साहित्य का सृजन किया। तो जैन विद्वानों के स्रोत कहाँ से हमें मिलेंगे? इनको पढ़ने के हमें संस्कृत में, तमिल भाषाओं में, इन सब के स्रोत मिल जाएंगे। प्राकृत भाषा में, तीन भाषाओं में साहित्य मिल जाएगा जैन विद्वानों का। बुद्ध के संदेश सैकड़ों वर्षों के दौरान पूरे उपमहाद्वीप में और उसके बाद मध्य एशिया से होते हुए चीन, कोरिया और जापान, श्रीलंका से समुद्र पार तक, म्यांमार, थाईलैंड और इंडोनेशिया तक फैले। तो अब आपसे ये प्रश्न होगा कि कहाँ कहाँ बुद्ध धर्म फैला, ये प्रश्न आएगा। तो ये आप बोलेंगे मध्य एशिया, चीन, कोरिया, जापान, श्रीलंका से समुद्र पार तक, म्यांमार, थाईलैंड और इंडोनेशिया तक फैले बुद्ध के संदेश। पंद्रवा, बुद्ध के शिष्यों के दल ने संघ की स्थापना करी। बुद्ध के अनुयायी कई सामाजिक वर्गों से थे, परंतु संघ में आने पर सब बराबर हो जाते थे। तो इसकी विशेषताओं में लिखेंगे तो अलग-अलग सामाजिक धर्म के लोग वहाँ पे आते थे, अलग जातियों के लोग आते थे, लेकिन संघ में आने के बाद वो सब एक ही माने जाते थे, सब बराबर माने जाते थे। बुद्ध की उपमाता महाप्रजापति गौतमी संघ में आने वाली प्रथम भिक्खुनी बनी। ये प्रश्न आता है, प्रथम भिक्खुनी कौन थी? महाप्रजापति गौतमी। बुद्ध की उपमाता महाप्रजापति गौतमी ये प्रथम भिक्खुनी थी। ऐसी स्त्रियां जो संघ में आई वे धम्म की उपदेशिकाएं बनी। भविष्य में वे थेरी भी बनी, जिसका अर्थ है ऐसी महिलाएं जिन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया। थेरी कौन होती थी? वो महिलाएं जिन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया, उसको थेरी कहते थे। ये लाइन याद कर लीजिए, थेरी किसे कहते थे, ठीक है। उसके बाद भिक्खुनी फर्स्ट कौन बनती? महाप्रजापति गौतमी। और उपदेशिकाएं कौन बनी? वो भी स्त्रियां जो भी संघ में आई वो उपदेशिका यानी लेक्चर देने वाली बनी।
आज भी हम टीवी चैनल्स पे देखते हैं कई स्त्रियाँ उपदेशिकाएँ होती हैं। सत्रहवां, बौद्ध धर्म में समाहित होने पर सभी को बराबर माना जाता था क्योंकि भिक्खु और भिक्खुनी बनने पर उन्हें अपनी पुरानी पहचान का त्याग देना पड़ता था। बौद्ध धर्म में निर्वाण का अर्थ है अहम और इच्छा का समाप्त कर देना। उन्नीसवां पॉइंट है हमारा, प्रारंभ मूर्तिकारों ने बुद्ध को मानव रूप में न दिखाकर उनकी उपस्थिति प्रतीक के माध्यम से दर्शाने का प्रयत्न किया। उनको मानव जो शुरू में उनको मानव रूप में नहीं दिखाया गया। बीस है, सांची के स्तूप में शालभंजिका की भूमि मूर्ति इस बात को इंगित करती है कि वो जो लोग बौद्ध धर्म में आए उन्होंने बौद्ध और, और बौद्ध धर्म में इतर दूसरे विश्वासों को, ये आप देखेंगे शालभंजिका की मूर्ति है। अगर हम इसको देखें तो पता चलता है जो भी आए उन्होंने बुद्धपुर और बौद्ध धर्म से इतर दूसरे विश्वासों और प्रथाओं और धाराओं से बौद्ध धर्म को समृद्ध किया। वैष्णव धर्म, क्योंकि हम शुरू में जब देखते हैं तो वहाँ पे कोई स्त्रियों का आना जाना मना था बौद्ध धर्म के अंदर, ठीक है। बाद में शालभंजिका की मूर्ति बौद्ध धर्म में दिखाई देती है, यानी कि दूसरे विचारों और प्रथाओं से बौद्ध धर्म भी समृद्ध हुआ। वैष्णव धर्म हिंदू धर्म की वह परंपरा थी जिसने विष्णु को सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता माना जाता था। तो विष्णु के दस अवतार जो है वैष्णव धर्म में पढ़े जाते हैं। शैव परंपरा में शिव को सर्वोच्च परमेश्वर माना गया। तो शैव परंपरा वो है जिसमें शिव को सर्वोच्च माना जाए, वैष्णव परंपरा वो है जिसमें विष्णु को सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता माना जाए। महिलाएँ और शूद्र वैदिक साहित्य पढ़ने सुनने से वंचित थे, जबकि वे पुराणों को सुन सकते थे। ये पढ़ नहीं सकते थे कि उनको पुराणों को सुनने की परमिशन थी। तो अब ये कुछ क्वेश्चंस है लघु उत्तर कि सांची का स्तूप कहाँ मिलता है, इसकी विशेषता बताइए, ऐसे ये प्रश्न है कुछ। तो हम ये देख सकते हैं कि तीन चार पाँच त्रिपिटक क्या है, संख्या में कितने थे, ये भी आपने देख लिया। सांची का स्तूप कहाँ मिलता है, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के पास। तीन धर्मों का कौन सा उत्थान हुआ प्राचीन धर्म में, हिंदू धर्म था, बौद्ध धर्म था, जैन धर्म था। छठी शताब्दी से पूर्व भारत में जैन और बौद्ध धर्म के उदय के दो कारण बताओ, क्यों उदय हुए। तो एक तो वैदिक धर्म में जटिलता थी, वैदिक धर्म लोगों को समझ नहीं आ रहा था, यज्ञों का बहुत खर्चीला होना। त्रिपिटक का मतलब क्या है, तीन टोकरी, संख्या में कितने होते, तीन होते, तीन अभी हमने नाम पढ़े थे ऊपर, अधिधम्म, त्रिपिटक, ठीक है। नियतिवादी और भौतिकवादी पर विचार, चैत्य से आप क्या समझते हैं, बौद्ध भिक्षुओं का पूजा स्थल है, इसको चैत्य कहता है, ठीक है। तो ये सारे प्रश्न उत्तर हमने कर रखे हैं, अब हम इसको आगे देखेंगे। ये आगे आपके दीर्घ उत्तर हैं, दीर्घ क्वेश्चन है, इसको हम बाद में लेंगे। तो अब हम यहाँ से शुरू करते हैं। पहला है स्तूप किसे कहते हैं। आरंभ में स्तूप वो टीले होते थे जो बौद्ध धर्म में पवित्र माने जाते थे, ठीक है। आरंभ में स्तूप टीले होते जो बौद्ध धर्म में पवित्र माने जाते थे। प्राचीन भारत में किन दो धर्मों का उत्थान हुआ, जैन धर्म और बौद्ध धर्म का उत्थान हुआ।
तो आप ये बोल सकते हो कि दो धर्म लिख रहे हो तो जैन और बौद्ध धर्म, उससे पहले हिंदू धर्म था। छठी शताब्दी ईसा पूर्व से भारत में जैन और बौद्ध धर्म के उदय के दो कारण बताइए। तो दो कारण हैं, जैसे अभी आप पीछे देख रहे थे सहायक सामग्री में लिखे थे कुछ कारण। एक तो जाति प्रथा कारण है, जाति प्रथा होने की वजह से बहुत लोग दुखी थे और वैदिक धर्म में जटिलता भी एक कारण लिखा जा सकता है और हिंदू धर्म में कुछ कुरीतियाँ थी, इसकी वजह से ये दोनों धर्म शायद उदय में आए। त्रिपिटक क्या है, संख्या में कितने? त्रिपिटक बौद्ध ग्रंथ है जहाँ पे बौद्ध की शिक्षाओं का, बुद्ध, महात्मा बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन है त्रिपिटक में और इसकी संख्या तीन है। नियतिवादी और भौतिकवादी विचारधाराओं की मुख्य विशेषता क्या थी? नियतिवादी ये मानते थे सब कुछ पूर्व निर्धारित है। नियतिवादी वो होते जो नियति में लिखा है हमारी, यानी सब कुछ पूर्व निर्धारित है। और भौतिकवादी मानते हैं कि मनुष्य चार तत्वों से बना है। चैत्य से आप क्या समझते हो? उत्तर है, बहुत प्राचीन काल से लोग कुछ जगह को पवित्र मानते थे। अक्सर यहाँ खास वनस्पति, अनूठी चट्टानें, विस्मयकारी प्राकृतिक सौंदर्य होता था। यह स्थान पवित्र माने जाते थे। तो ये बौद्ध लोगों की जगह थी, यहाँ पर ये बैठ के विहार करते थे, ये स्थान पवित्र माने जाते थे। कुछ स्थलों पर एक छोटी सी वेदी भी बनी होती थी जिन्हें कभी-कभी चैत्य कहा जाता था। तो ये चैत्य का अर्थ हो गया आपका। विहार किसे कहते हैं? जब बौद्ध भिक्षु निवास करते थे उसे विहार कहा जाता था। तो ये चैत्य हुआ, चैत्य से क्या समझते हो आप? और ये हुआ आपका विहार किसे कहते हैं? जब बौद्ध भिक्षु निवास करते थे उन्हें विहार कहा जाता था। स्तूप से आप क्या समझते हैं? आरंभ में स्तूप वस्तुतः टीले होते थे, लेकिन बाद में पवित्र बौद्ध स्थल बन गए। यहाँ बुद्ध से जुड़े अवशेषों को गाड़ दिया जाता था। यह भी आपने अभी महत्वपूर्ण बिंदुओं में पढ़ा था। जेम्स फर्गुसन किस प्रकार सांची को समझने में भूल कर गए? जेम्स फर्गुसन ने सांची को वृक्ष और सर्प पूजा का केंद्र माना था। इन्होंने सोचा यहाँ वृक्ष की पूजा होती है, सर्प की पूजा होती है। वे बौद्ध साहित्य के बारे में नहीं जानते थे, क्योंकि जब तक बौद्ध ग्रंथों का अनुवाद नहीं हुआ था तब तक बौद्ध ग्रंथों का अनुवाद नहीं हुआ था, तो बौद्ध साहित्य के बारे में वो जानते नहीं थे। मध्य प्रदेश में भोपाल के पास प्रसिद्ध कौन सा स्तूप है? मध्य प्रदेश में भोपाल के पास प्रसिद्ध स्तूप है, उसे सांची का स्तूप कहा जाता है। सांची का स्तूप कहाँ है? मध्य प्रदेश में भोपाल के पास। फिर उसके बाद बहुविकल्पीय प्रश्न आएँगे। ग्यारहवा आपका प्रश्न है, ईसा की प्रथम सदी के बाद बौद्ध धर्म बट गया, किसमें बट गया? अलवार और नयनार में, हीनयान और वज्रयान में, महायान और वज्रयान में, हीनयान और महायान में। तो इसका किसका उत्तर आएगा? बौद्ध धर्म दो भागों में बटा था, हीनयान और महायान। तो ये दोनों नाम हमारे घ ऑप्शन में है, तो घ में आएगा। ठीक है, अलवार और नयनार तो हमारा भक्ति परंपरा में हम पढ़ेंगे कि विष्णु भक्त और शिव भक्त। तो ये आपके हीनयान और महायान बौद्ध धर्म का बंटवारा हुआ दो भागों में। उसके बाद त्रिपिटक का क्या अर्थ होता है? इन प्रश्नों को हम कर चुके हैं। त्रिपिटक का अर्थ होता है तीन टोकरियाँ, त्रिपिटक का अर्थ होता है तीन टोकरियाँ, तो ग में लिखा है, ये उत्तर आ गया। बुद्ध चरित्र के रचयिता कौन थे? गौतम बुद्ध, अश्वघोष, महावीर। बुद्ध चरित्र किसने लिखा है? पार्श्वनाथ। तो उसका उत्तर आएगा कि बुद्ध चरित्र के रचयिता थे ख अश्वघोष। इसको याद कर लीजिए, बुद्ध चरित्र के रचयिता थे अश्वघोष। बुद्ध के उपदेश शामिल है, कहाँ पर शामिल है? सुत पिटक में, विनय पिटक में, अधिधम्म पिटक में। ये तीनों सुत पिटक, विनय पिटक, अधिधम्म पिटक, इसको त्रिपिटक कहा जाता है, इसमें से कोई नहीं। बुद्ध के उपदेश है सुत्त पिटक में, सुत्त पिटक में उनके उपदेश दिए गए हैं, ठीक है। उसके बाद है कलकत्ता में इंडियन म्यूजियम की स्थापना कब हुई? कलकत्ता में इंडियन म्यूजियम की स्थापना हुई 1614 में, 1714 में, 1814 में। ये हमारा आया अगला प्रश्न। ओके, युग्म सुमेलित कीजिए। मनुस्मृति का संकलन कब हुआ? एक प्रश्न आधा रह गया, इसको देखते हैं आगे। मनुस्मृति का संकलन कब हुआ? 500 ईसा पूर्व से 500 ईस्वी में, 300 से 300 में, 400 से 400 में, 200 से 200 ईस्वी में। तो हमने देखा है 200 ईसा पूर्व से 200 ईस्वी तक का समय मनुस्मृति के संकलन में लिखा हुआ था। तेरह है वणिक शब्द का प्रयोग हुआ। वणिक शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ? कारीगरों के लिए, किसानों के लिए, व्यापारियों के लिए, सैनिकों के लिए। वणिक शब्द जो होता था वो आपके व्यापारी वर्ग के लिए होता था। वह से वणिक, वह से व्यापारी, इनके लिए हम वणिक शब्द इस्तेमाल करते थे व्यापारी के लिए। फिर आपको यहाँ पे युग्म सुमेलित करना है। यहाँ पे हम देख रहे हैं दो तरह की सूची बनी हुई है। इस सूची एक में कुछ ग्रंथ लिखे हैं, रामायण, महाभारत, अष्टाध्यायी, त्रिपिटक, मनुस्मृति। यहाँ पे बौद्ध ग्रंथ, वाल्मीकि, वेदव्यास, धर्मशास्त्र, पाणिनि। तो ये आपको मिलान करना है कि कौन सी चीज़ आपकी ठीक रहेगी यहाँ पे। तो आप देखो रामायण को किससे मिला सकते हो? रामायण को मिलाया जाएगा, रामायण किसने लिखी थी? वाल्मीकि जी ने। तो रामायण को वाल्मीकि से मिलाया जाएगा। महाभारत को मिलाया जाएगा वेदव्यास जी से, ठीक है। ऐसे त्रिपिटक को मिलाया जाएगा बौद्ध ग्रंथ से, मनुस्मृति को मिलाया जाएगा पाणिनि से। तो अब आपका कैसा रह गया? अष्टाध्यायी रह गया। ये आपके हो गए। तो हमारे ऑप्शंस हुए। ये आपका सारा आप देखेंगे कि रामायण को मिल रहा है वाल्मीकि से, तो एक का वन का बी, इन तीनों ऑप्शंस में वन बी वन बी है। फिर महाभारत को देखो, ये है वेद व्यास जी से, तो ये हो गया ए बी सी। तो सेकंड का महाभारत जानते हैं वेद व्यास जी ने किया, तो सेकंड का सी, यहाँ पे सेकंड के दोनों अलग है, तो हमारा ये ऑप्शन दो ठीक लग रहे हैं। उसके बाद तीसरा मिलाओ, थर्ड का ई, तो वन टू थ्री अष्टाध्यायी थर्ड का अष्टाध्यायी हुआ पाणिनि, ये हमारा मैच कर रहा है। त्रिपिटक हमें पता है कि बौद्ध ग्रंथ से ये नहीं कि ए के साथ में, तो फोर का ए भी मैच कर रहा है। मनुस्मृति आपका हो गया, फिर जो बच गया कौन सा? धर्मशास्त्र। इस प्रकार से हम देख सकते हैं। कोई तीन आते तो आप ये देखो कौन से ऑप्शंस आ रहे हैं। पहले हमने वन भी देखा, हमको बिल्कुल श्योर था रामायण वाल्मीकि ने लिखी है, तो तीनों ऑप्शंस हो गए, ये कट गया।
घ वाला ऑप्शन। तो तीनों में से जब हमने दूसरा मिलाया महाभारत का वेदव्यास, तो ये महाभारत का वेदव्यास सेकंड सीज बस इसमें ही दिया, यहाँ पे ई दिया ए दिया, तो ये करेक्ट हो गया ना आपका। तो इस तरह से हमने सारे मैच किए, ये करेक्ट है। इसका आंसर देखो, तो ये आपका है आंसर ए। अब यहाँ पर कलकत्ता में इंडियन म्यूजियम की स्थापना कब हुई थी? कलकत्ता में इंडियन म्यूजियम की स्थापना हुई थी 1614, 1714, 1814, 1914, ये हुई थी हमारे, इसको याद कर ले, 1814 में इंडियन म्यूजियम की स्थापना हुई थी 1814 में। सांची को विश्व कला दाय स्थान घोषित किया गया। सांची को विश्व कला स्थान कैसे कब घोषित किया? 1889 में, 1950 में, 1850 में, 1989 में। तो इसका उत्तर आएगा हमारा घ, 1989 में उसको विश्व कला स्थान दाय घोषित किया गया। उचित क्रम बनाने यहाँ पे राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली की नींव रखी गई। राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली की नींव रखी गई, नंबर एक काम। इंडियन म्यूजियम कोलकाता की स्थापना हुई। कनिंघम ने बिरला टॉप्स किताब लिखी और गवर्नमेंट म्यूजियम मद्रास की स्थापना। तो क्या चीज़ पहले हुई? तो हम देख रहे हैं कि सबसे पहले इंडियन म्यूजियम कोलकाता की स्थापना हुई थी, जो अभी हमने पढ़ा था। और उसके बाद चौथे नंबर पे गवर्नमेंट म्यूजियम मद्रास की स्थापना हुई थी। फिर तीसरा कनिंघम ने बिरला टॉप्स जीता और फिर राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली की नींव रखी गई। तो इस तरीके से ये आपके ऑप्शन हुए थे। अब यहाँ पे उचित क्रम चुनना है। सबसे पुराना मंदिर, बौद्ध और जैन धर्म का आगमन, प्रारंभिक वैदिक परंपराएं, आरंभिक स्तूप। तो आप जानते हो वैदिक परंपराएं तो सबसे फर्स्ट ही होगा। तो इसमें आप ये देख सकते हो क ख ग, यहाँ पे क ख ग में ये थर्ड नंबर का वैदिक परंपराएँ सबसे पहले दे रखा है, तो तीन ऑप्शन से एक होगा। जब वैदिक परंपराएँ हुई हैं उसके बाद में क्या काम हुआ है, उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे मंदिर बने हैं। जब वैदिक परंपराएँ हुए हैं, बौद्ध धर्म का विकास हुआ, सबसे मंदिर हमारे बने जब भक्ति परंपरा वगैरह शुरू हुई है। तो बौद्ध धर्म और जैन धर्म का आगमन हुआ और टू नंबर पे ले सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ें ठीक लग रही है, टू, ठीक है। उसके बाद आपका हुआ पुराने मंदिर चुनो या स्तूप चुनो, तो फिर मंदिर और फिर हम देखते हैं कि स्तूप। तो क्या होगा, जब बौद्ध धर्म और जैन धर्म बनाए तो स्तूप किसके बने थे? बौद्ध धर्म के बने थे। तो पहले आपके स्तूप बने और फिर आपके पुराने मंदिर बने, फिर भक्ति परंपरा, भक्ति और सूफी परंपराएं जो अलवार नयनार आप आगे वाले पार्ट में पढ़ोगे। तो ख पार्ट सही है। सबसे पहले आपका वैदिक परंपराएँ हुई ये वाला, फिर उसका आपका टू बौद्ध और जैन धर्म का आगमन हुआ, फिर स्तूप बने और उसके बाद सबसे पुराने मंदिर बने। ठीक है। सही युगम क्या है इसमें? एक से चार, एक दो, ये प्रश्न।
ये देखिए, बीस वाला प्रश्न देखिए। एक सूची आपकी बनी हुई है, जैन धर्म, महात्मा बुद्ध, बौद्ध धर्म, बौद्ध ग्रंथ, प्रथम तीर्थंकर, त्रिपिटक, और इसमें से जो आपको समझ में आता है वो आप कर लीजिए। जैसे आप जैन धर्म को किस सब के साथ जोड़ोगे, आपको दो नाम समझ में आते हैं, महावीर और ऋषभनाथ, ये दोनों जैन धर्म के हैं। बौद्ध धर्म को देखोगे तो बौद्ध ग्रंथ, और बौद्ध धर्म को देखो तो महात्मा बुद्ध। प्रथम तीर्थंकर कौन हुए ये देखोगे, और त्रिपिटक क्या है, ये बौद्ध ग्रंथ से जुड़ा हुआ है। तो अब आपको सही सूची इसमें से मिला लेनी है। तो आप देखते हो हमारा सही उत्तर है घ। इसके अंदर क्या है कि एक को चार से मिलाया, ये आपका वर्धमान महावीर हुए जैन धर्म के प्रवर्तक, वन को महावीर से मिलाया। उसके बाद में आपका दूसरा जो है बौद्ध धर्म, उसको हमने किससे मिलाया, उसको हमने मिलाया महात्मा बुद्ध से। फिर प्रथम तीर्थंकर हमारे कौन है, हमारे प्रथम तीर्थंकर है महा ऋषभनाथ जी, और त्रिपिटक है बौद्ध ग्रंथ में। ठीक है, इस प्रकार से उत्तर हो गए। अब लघु उत्तरीय प्रश्न जो है इसको हम बाद में लेंगे। क्लियर? तो ये आपके शॉर्ट क्वेश्चंस हो गए। यहाँ पे जैसे दो जगह ये आ रहा है, जैन धर्म स्टार्ट किया वर्धमान महावीर ने, बौद्ध धर्म स्टार्ट किया महात्मा बुद्ध ने, प्रथम तीर्थंकर इनके हुए ऋषभनाथ, और त्रिपिटक है जहाँ पे बौद्ध धर्म की शिक्षाओं का संकलन है, जिसको हम कह सकते हैं बौद्ध ग्रंथ। ठीक है बच्चों, एक और वीडियो हम फिर बनाएंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही है। इसको आप देखो, तीन चार बार सुनो और आपको शॉर्ट क्वेश्चन याद हो जाएंगे। फिर लॉन्ग क्वेश्चंस का भी मैं वीडियो बनाती हूँ in a short while. Okay children, till then bye bye.